सोने और चांदी की खरीदारी करने वालों के लिए बड़ी उपयोगी जानकारी लेकर आया है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी सोने अथवा चांदी की खरीदारी करना चाहते हैं तो आपके लिए जानकारी जानना बहुत ही उपयोगी है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि भारत के सराफा बाजार में सोने व चांदी का क्या भाव चल रहा है और इसी के साथ में आपको बहुत ही बड़ी जानकारी देना चाहते हैं अगर आप भी सोने अथवा चांदी की खरीदारी करना चाहते हैं तो। और वो बड़ी जानकारी यह है कि एक्सपर्ट की ओर से सोने में भारी गिरावट की चेतावनी आई है। जी हाँ दोस्तों, जानिए क्यों और कितना सस्ता हो सकता है गोल्ड। दरअसल कोरोना महामारी की मार के बाद में दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाएं उबरने की कोशिश में लगी है और इसमें सुधार होते भी दिख रहा है। और इसी बीच अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह खबर आ रही है कि आने वाले समय में सोने में भारी गिरावट हो सकती है। दरअसल सभी देशों की अर्थव्यवस्थाओं में हो रहे सुधार को देखते हुए यूबीएस ग्रुप ने निवेशकों को बुलियन होल्डिंग को लेकर विचार करने को कहा है। यूबीएस ग्रुप का कहना है कि कोरोना महामारी के बाद में अर्थव्यवस्थाओं में तेजी से सुधार होता हुआ दिख रहा है। अमेरिकी जॉब मार्केट का डेटा भी उम्मीद से बेहतर आया है। इसी के साथ में दो दिन के बाद में आने वाले रिटेल सेल्स डेटा भी बेहतर होने की उम्मीद है। ऐसी स्थिति में फेडरल रिजर्व समय से पहले इंटरेस्ट में बढ़ोतरी का फैसला कर सकता है। अमेरिकी ब्याज दर बढ़ने से निश्चित ही सोने के दाम में भारी गिरावट देखने को मिलेगी। अगर ऐसा होता है तो बहुत ही अच्छी खबर होगी उन लोगों के लिए जो लोग सोने की ज्वेलरी खरीदना चाहते हैं। फिलहाल जान लेते हैं आज का सोने का दाम। इसमें सबसे पहले बात करते हैं चांदी के दाम की। चांदी के आज के दाम कुछ इस प्रकार से है। प्रति एक ग्राम का इकसठ रुपये, प्रति आठ ग्राम का चार सौ अट्ठासी रुपये, प्रति दस ग्राम का छः सौ दस रुपये, प्रति सौ ग्राम का छः हज़ार एक सौ रुपये और प्रति किलोग्राम का इकसठ हज़ार रुपये आज का चांदी का दाम हो चुका है। चलिए तो अब बात करते हैं सोने के दाम की, जिसमें हम जानेंगे अठारह कैरेट के अनुसार सोने का दाम। तो प्रति दस ग्राम के अनुसार छत्तीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये पर अठारह कैरेट सोने का आज का दाम चल रहा है। बाईस कैरेट के अनुसार सोने के दाम की बात करें तो एक ग्राम का चार हज़ार पाँच सौ एक रुपये, प्रति आठ ग्राम का छत्तीस हज़ार आठ रुपये, प्रति दस ग्राम का पैंतालीस हज़ार दस रुपये और प्रति सौ ग्राम का चार लाख पचास हज़ार एक सौ रुपये बाईस कैरेट सोने का आज का दाम हो चुका है। वहीं चौबीस कैरेट के अनुसार सोने के दाम की बात करें तो एक ग्राम का चार हज़ार नौ सौ दस रुपये, प्रति आठ ग्राम का उनचालीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये, प्रति दस ग्राम का उनचास हज़ार एक सौ रुपये, प्रति सौ ग्राम का चार लाख इक्यानवे हज़ार रुपये चौबीस कैरेट सोने का दाम हो चुका है। तो दोस्तों ये था आज का सोने और चांदी का ताज़ा दाम। अगर आप भी चाहते हैं कि सोने और चांदी के दाम में कमी आनी चाहिए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए तो इसी के साथ में आज का सामान्य ज्ञान का प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है और इसके विकल्प है जेनेवा, लंदन, वाशिंगटन डीसी या न्यूयॉर्क। आपको इसका जवाब नीचे कमेंट करके बताना है और इसके बाद में इस वीडियो को लाइक करना है।